गीता को आमतौर पर एक बहुत ही कठिन ग्रंथ माना जाता है, लेकिन जो ग्रंथ धर्म से जुड़ जाए, आम लोगों की जिंदगी से जुड़ जाए, वो कठिन कैसे हो सकता है? इसी मुद्दे को लेकर हम बात करते हैं प्रसिद्ध लेखक और विचारक Dr Vijay Agrawal से। विजय जी, हम अक्सर गीता सार की बातें करते हैं और सुनते हैं, ये गीता सार आखिर है क्या?
भारत इस बात का दावा कर सकता है दुनिया के सामने कि उसके पास दुनिया के तीन सर्वोत्तम महान ग्रंथ हैं। इसमें एक है Mahabharat, दूसरा है रामचरितमानस और तीसरी है गीता। ये जो तीनों ग्रंथ हैं, सच पूछिए तो नाम तो इनके अलग-अलग हैं, इनके लेखक भी अलग-अलग हैं, लेकिन सही मायने में ये तीनों के तीनों मिलकर के हमारे जीवन का एक कंप्लीट वृत्त बनाते हैं, जिसको कह लीजिए सर्किल करते हैं। इसमें से आप किसी एक को भी हटा दीजिए तो जीवन खंडित हो जाएगा। जैसे Mahabharat व्यास जी ने लिखी, तो Mahabharat एक ऐसी रचना है, एक ऐसा ग्रंथ है जो बताता है कि हमारा जीवन क्या है, कैसा है। मतलब वो जीवन के यथार्थ की बात करता है, जो रियलिटी ऑफ our life. जो रामचरितमानस है, रामचरितमानस ये बताता है कि जीवन होना कैसा चाहिए, जो उसमें राम राज्य की परिकल्पना है या राम के जो आदर्श हैं, जो मर्यादाएं हैं, वो हमें बताती हैं कि जीवन ऐसा हो तो बेहतर हो, बहुत सुंदर होगा। तो वो एक आदर्श की बात है, एक डेस्टिनेशन है, हमारा टारगेट है कि लाइफ ऐसा होना चाहिए। अब बात इस पर आकर अटकती है कि यदि जीवन को ऐसा होना चाहिए तो फिर वो हो कैसा, उसका मैकेनिज्म क्या हो, प्रैक्टिकलिटी क्या है। गीता ये बताती है। गीता को मैं एक तरह से जीवन की निर्देश पुस्तिका मानता हूँ। जैसे आप जब कंप्यूटर खरीद करके लाते हैं तो उसके साथ एक बुकलेट होती है इस कंप्यूटर को ऑपरेट करने के लिए। तो मुझे लगता है कि गीता वो उसी तरह की एक बुकलेट है हमारी लाइफ को ऑपरेट करने के लिए। तो अगर हम सच में इस बात को मानते हैं कि गीता लाइफ को ऑपरेट करने की बताने वाली एक पुस्तिका है, एक बुकलेट है, तो जाहिर है कि उसको सरल होना चाहिए, सहज होना चाहिए। मैंने देखा कि आम लोगों की धारणा ये है कि गीता बहुत कठिन शास्त्र है, बहुत कठिन ग्रंथ है।
जी।
डेफिनेटली उसमें जो भाषा इस्तेमाल की गई है संस्कृत भाषा है, संस्कृत भाषा का अपना व्याकरण है और थोड़ी सी कठिन लगती है। लेकिन अगर उसको सही मायने में समझने की कोशिश की जाए और अगर हम उसको अपने जीवन के अनुभवों से जोड़ जोड़ कर समझने की कोशिश करें तो आप देखेंगे कि वो कितना सरल काव्य बन जाएगा। इसीलिए जो नाम है Bhagwat Gita, उसका मतलब ही है भगवान का गीत। गीता शब्द बेसिकली गीत से है, तो जो गीत होगा आप बताइए वो कठिन कैसे हो सकता और वास्तव में चूंकि ये मुझे लगता है कि ये फिलॉसफी की किताब कम है, ये साइकोलॉजी की किताब ज़्यादा है।
नहीं हो सकता। हम्म।
ये दुनिया की शायद मनोविज्ञान की सबसे पहली इतनी वृहद, इतनी फैलाव वाली और इतनी अच्छी किताब हो जिसमें मनुष्य के मनोविज्ञान के बहुत गहरे उतर करके उसकी व्याख्या करने की कोशिश की गई है। तो अगर जो मैंने अभी बात कही, अगर इसको हम समअप करके गीता का सार निकालना चाहें तो फिर साफ ये लगता है कि गीता का सार है जीवन कैसे जिए ये बताने वाली।
जी।
आम तौर पर जो देखने में आता है तो गीता को हम कर्म योग की किताब मानते हैं कि वो कर्म का संदेश देता है, और इसमें कोई दो राय भी नहीं कि गीता कर्म का संदेश देने वाली पुस्तक है। लेकिन उस कर्म का कौन सा भाग है, मैं समझता हूं कि यहाँ मुझे ये बात स्पष्ट कर देनी चाहिए। जैसे गीता के दूसरे अध्याय का जो सैंतालीसवां श्लोक है, कर्मण्येवाधिकारस्तु मा फलेषु कदाचन, ये गीता का सबसे पॉपुलर श्लोक है।
जी। हम्म।
आपको पोस्टर्स में ये लिखे हुए मिल जाएंगे, और जिस तरह से हनुमान चालीसा की लाइनें हमारे लोगों को रटी हुई होती हैं, तो भले ही कोई संस्कृत न जानता हो, दूर दराज तक नहीं जानता, लेकिन ये लाइन उसको याद है, कर्मण्येवाधिकारस्तु मा फलेषु कदाचन।
असल में ये, हाँ, ये श्लोक गीता का मुख्य संदेश बन गया है। इसमें कर्म फल की चिंता न किए जाने की बात कही गई है, लेकिन लोगों का ये मानना है कि जब फल ही नहीं तो फिर कर्म क्यों किया जाए। इस बारे में आप क्या सोचते हैं?
बस यहीं पर मैं थोड़ा सा <clears throat> ठीक करना चाहूँगा कि लोग कहते हैं कि कर्म करो लेकिन फल की चिंता मत करो। इस पूरे श्लोक में फल की चिंता न करो वाली बात नहीं, क्योंकि मैंने अक्सर देखा है, आप यंग जनरेशन से बात कीजिए, उनसे कहिए कि भी फल की चिंता मत करो, तो कहते जब हम फल की चिंता नहीं करेंगे तो फिर मोटिवेशन कैसे मिलेगा, हमको प्रेरणा कैसे मिलेगी, और जब फल ही नहीं है तो फिर हम काम क्यों करें।
जी। बिल्कुल ठीक,
तो डेफिनेटली उनकी अपनी रिक्वायरमेंट है, अगर ये लाइफ है तो इस लाइफ की अपनी रिक्वायरमेंट्स हैं, और उन रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए आप काम करते हैं, और जब काम करते हैं तो आप उम्मीद करते हैं कि आपको उसके बदले में कुछ मिले। अगर मैं नौकरी करता हूं तो मैं चाहूँगा कि मुझे सैलरी मिले।
बिल्कुल।
तो गीता कभी अनप्रैक्टिकल बात नहीं कर सकती, और वो भी मतलब इतना महाकाव्य और इतना मतलब अव्यवहारिक बात कहे कुछ वैसे जमती भी नहीं है। अब आप देखिए कि मतलब बहुत सरल सा इसका अर्थ है, और मैं समझता हूं कि अगर हम इसके अर्थ को समझ लेते हैं तो काफ़ी कुछ हम गीता के सार को समझ लेंगे। और मुझे ये ज़िंदगी के बारे में, जीवन जीने के तरीके के बारे में बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण श्लोक लगता है। देखिए बहुत सरल है, कर्मण्ये वाधिकारस्तु, कर्म पर आपका अधिकार है। कर्मण्ये वा कर्म पर अधिकार अस्तु, अस्तु का मतलब है कर्म पर आपका अधिकार है।
इसको हर कोई सही समझता है, लेकिन जो इसके बाद के जो शब्द हैं, माँ फलेषु कदाचन, माँ का मतलब होता नहीं, फलेषु मतलब फल पर, कदाचन मतलब कभी नहीं।
जी। नहीं।
तो इसका अर्थ हुआ कि कर्म पर तो आपका अधिकार है, लेकिन फल पर नहीं।
नहीं।
इसका मतलब यह नहीं है कि फल की चिंता मत करो।
मत करो।
देखिए, सीधी सी बात है कि मैं परीक्षा की तैयारी कर रहा हूं, एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहा हूं, तो मैं तैयारी कितना करूं, कैसे करूं, इस पर मेरा अधिकार है।
हम्म, हम्म।
लेकिन मैं फिर कितने नंबर मिलेंगे, मैं पास होऊंगा या फेल होऊंगा, मैं टॉप करूंगा या पोजीशन क्या होगी, इस पर मेरा अधिकार नहीं है। इस पर तो अधिकार किसी और का है, एग्जामिनर का है या जिसका भी है। लेकिन इतना भरोसा होना चाहिए कि मैं अगर कर्म करूंगा तो मुझे फल मिलेगा ही मिलेगा। चलिए आप इसको भी मत मानिए, लेकिन ये तो है कि अगर मैं कर्म करूंगा ही नहीं तो फल कैसे मिलेगा? वो ये तो हो सकता है कि मेरे कर्म करने पर मुझको फल न मिले, क्योंकि कई बार होता है हम बहुत से काम करते हैं उसमें सक्सेस नहीं मिलती।
हम्म, हम्म।
लेकिन क्या हम काम ना करके, उस, उस एक्शन ना करके हम चुपचाप बैठ जाते तो सक्सेस मिल जाती? Not at all. तो इसको मैं समझता हूं कि करेक्ट करने की बहुत जरूरत है कि गीता ने कहा कि आपका कर्म पर अधिकार है, फल पर नहीं।
हम्म।
तो आप जीवन में अपने अधिकार क्षेत्र में एक्शन कीजिए, कर्म देना दूसरे, दूसरे का काम है। जैसे कई बार ऑफिसेज में या प्राइवेट सेक्टर में भी, कारपोरेट में भी कई लोग मेरे पास आते हैं सलाह लेने के लिए, और मैंने देखा है कि ज़्यादातर लोगों की ये शिकायत, बॉस की सबसे शिकायत रहती है कि साहब बॉस बहुत परेशान करता है और हमसे हमारी बात नहीं मानते, सलाह भी लेते हैं तो हमसे सुनते नहीं हैं, हमारी सुनते नहीं हैं। मैं उनको कहता हूँ कि देखिए, आपके बॉस ने आपसे सलाह मांगी तो आपका अधिकार केवल इस कर्म पर है कि आप उनको सलाह दें। अब वो आपकी सलाह को मानते हैं या नहीं मानते हैं, या आपने जो एप्लीकेशन दी है उसको एक्सेप्ट करते हैं या रिजेक्ट करते हैं, वो उनका अधिकार क्षेत्र है, आपका अधिकार क्षेत्र नहीं है। तो आपका अधिकार क्षेत्र था एप्लीकेशन देना, आपने दे दिए, खत्म हो गई बात। अब उनके अधिकार क्षेत्र में आप क्यों घुस रहे हैं, अतिक्रमण क्यों कर रहे हैं अपनी सीमा को, उनको डिसीजन लेने दीजिए। तो अगर व्यक्ति, मुझे लगता है प्रीति जी, कि केवल इस सच्चाई को समझ जाए, और ये कोई बहुत कठिन सच्चाई नहीं है, बहुत अनप्रैक्टिकल सच्चाई नहीं है, कोई बहुत बड़ा बड़ी फिलासफी नहीं है इसके सामने कि समझने के लिए कोई व्याख्याओं की ज़रूरत है, कि मेरा जो अधिकार क्षेत्र है मैं उसमें काम करूंगा, और जहां मेरा अधिकार क्षेत्र खत्म हो जाएगा वहां मैं अपने को विड्रा कर लूंगा। आप देखेंगे कि सडन, तुरंत, आप अभी इस बात पर सोच लीजिए और फैसला कर लीजिए, आप अंदर से बिल्कुल शांत हो जाएंगे, कूल हो जाएंगे, आपके मन की बेचैनी खत्म हो जाएगी, अंदर का दबाव कम हो जाएगा, तनाव खत्म हो जाएंगे। और सच पूछिए तो केवल इस पॉइंट को थोड़ा सा विस्तार से बता करके मैंने पाया है कि कई लोगों ने बाद में आकर के कहा कि उनका स्ट्रेस कम हो गया है, खत्म हो गया है। संकट ही तब आता है जब हम अपने अधिकार क्षेत्र का अतिक्रमण करते हैं।
हाँ।
तो मुझे लगता है कि गीता का जो सार है, जो संदेश है, वो ये है कि कर्म तुम्हें करना होगा, बिना कर्म के तुम नहीं रह सकते।
जी।
क्योंकि Arjun भी बार बार Krishna कहते हैं कि तुम मेरी शरण में आ जाओ और ये करो वो करो, तो फिर Arjun भी प्रश्न करता है फिर मैं कर्म क्यों करूं?
हाँ।
जब सब कुछ आप करने वाले हैं, आप देने वाले हैं, मैं आपकी शरण में आ जाऊं तो कर्म करने की मुझको जरूरत ही नहीं है।
हम्म।
क्योंकि अक्सर ये भी प्रश्न लोग करते हैं कि भाई जब सब कुछ ये है तो फिर कर्म करने की क्या जरूरत है।
हाँ।
तो वहाँ Krishna ने एक बहुत अच्छी बात कही थी। देखिए वहाँ भी कितनी बड़ी प्रैक्टिकलिटी है। वो साइंस की बात करते हैं या कह लीजिए कि बिल्कुल बायो साइंस की बात करते हैं। उन्होंने कहा कि देखो इस शरीर का धर्म है कर्म करना, और जो भी अपने धर्म को नहीं निभाता है वह नष्ट हो जाता है।
हम्म।
अगर हम दो घंटे तक पालथी मार करके चुपचाप बैठ जाएं, हमारे पैरों में झुनझुनी भर जाती है।
हाँ। हो जाती है।
मतलब पैरों ने अपना कर्म करना छोड़ा तो उसके साथ प्रॉब्लम आने लगी।
हाँ। हाँ।
आप अपने बाइक को साल भर के लिए खड़ी कर दीजिए, मत चलाइए, इसको स्टार्ट करके देखिए।
वो नहीं चलेगी। जी।
तो बाइक का काम है चलना, पैरों का काम है चलना।
हम्म। हम्म।
तो जब आप चलना बंद कर देंगे तो पैर का विनाश होना शुरू हो जाएगा। तो शरीर का धर्म है कर्म करना। अगर इस शरीर से आप काम नहीं करेंगे तो ये शरीर पहले तो बीमार पड़ेगा, उसके बाद खत्म हो जाएगा। तो आप बिना कर्म किए Arjun रह ही नहीं सकते, तुमको कर्म करना ही होगा, ये Krishna ने कहा।
हम्म।
तो ये जो दोनों चीजें हैं कि बिना कर्म के आप रह नहीं सकते, वो आपको करना है, नंबर एक। और दूसरा, जो आपका अपना अधिकार क्षेत्र है उसमें आप कर्म कीजिए, फल देना दूसरे का काम है, वो आपका अधिकार क्षेत्र नहीं है, वहां से आप अपने को विथड्रा कर के रखिए। मैं समझता हूं कि यही गीता का मूल सार है और संदेश है।
विजय जी, Arjun के मोह की समस्या गीता के उपदेश का मुख्य कारण बना, क्योंकि वो मोह में पड़कर अपने परिजनों के मोह में युद्ध ना करने का निर्णय लेता है।
जी।
आप इस समस्या को किस तरह से देखते हैं?
सामान्य रूप से तो ज़्यादातर लोग यही मानते हैं कि यह Arjun के मोह से उत्पन्न समस्या थी, क्योंकि शुरुआत ही पहले धृतराष्ट्र संजय से प्रश्न करते हैं कि मेरे पुत्र और पांडवों के पुत्र के बीच जो युद्ध चल रहा है उसमें क्या हो रहा है मुझे बताओ। जिसके बाद वो कथा, वो पूरा गीता शुरू होती है। तो पहले जैसे ही Arjun युद्ध क्षेत्र में आते हैं, Krishna से कहते हैं कि मेरे रथ को दोनों सेनाओं के बीच जो सबसे ऊपर वाली जगह है वहाँ ले जा कर के खड़ा करो, ताकि मैं दोनों ओर देख सकूं कि कौन-कौन लोग इस युद्ध में शामिल होने आए हैं।
तो Krishna ऐसा करते हैं, वो सारथी थे, उनको आदेश मानना था और जैसे ही Arjun देखते हैं दोनों ओर की सेनाओं को तो Krishna से कहते हैं मैं युद्ध नहीं करूँगा। और उस समय के जो उन्होंने सिम्टम्स बताए हैं अपने शरीर में कि जो उनके शरीर में परिवर्तन हो, जो फिजियोलॉजी चेंजेस जो हुए हैं, जैसे मेरी त्वचा जल रही है, मेरा मुंह सूख रहा है, मुझसे खड़ा हुआ नहीं जा रहा है, मेरे पैर कांप रहे हैं, मेरे हाथ से गांडीव छूट रहा है, ये सारे उन्होंने सिम्टम्स बताए। मतलब एक अंदर एक कमजोरी सी वो महसूस करते हैं, हे Arjun Krishna मैं इसीलिए युद्ध नहीं करूंगा। तो फिर वो और आके कारण बताते हैं। हालांकि मजेदार बात यह कि Krishna उनसे कारण नहीं पूछते कि तुम युद्ध क्यों नहीं करोगे, लेकिन जब आदमी होता क्या है कि जब अपने ही मामले में फंसा रहता है और उसको लगता है कि नहीं मैं कर तो सही नहीं रहा हूं लेकिन फिर भी मैं कर रहा हूं, तो अपनी तरफ से सफाई देने लगता है।
हाँ।
तो बिना Krishna के पूछे कि Arjun तुम युद्ध क्यों नहीं करोगे, Arjun सफाई देना शुरू कर देते हैं कि ये मेरे सब परिजन हैं, चाचा हैं, ताऊ हैं, इनको मारने के बाद भी अगर मुझे स्वर्ग मिला तो मैं स्वर्ग को लेकर के क्या करूंगा, ये सारी बातें रखता है। तो लोगों को यही लगता है कि Arjun को मोह उत्पन्न हो गया था, इसीलिए वो युद्ध न करने का फैसला करता है। लेकिन मुझे थोड़ी सी ये समस्या एक अलग तरीके की समस्या दिखाई देती है। ऊपरी तौर पर तो मोह की बात समझ में आती है, लेकिन जब इसके थोड़े से आप और अंदर इस समस्या के घुसे तो आपको दूसरे और भी परतें दिखाई देने लगती हैं, लेयर्स समझ में आने लगती हैं। जैसे मुझे ये लगता है कि Arjun की ये जो समस्या है ये मोह की समस्या उतनी नहीं है जितनी कि उसके पहचान के संकट की समस्या है। पहचान का संकट का मतलब कह लीजिए कि क्राइसिस ऑफ आइडेंटिटी की प्रॉब्लम है। क्राइसिस ऑफ आइडेंटिटी का मतलब है कि जब Arjun युद्ध क्षेत्र में आया था तो उसको मालूम था कि कौन किसकी तरफ से लड़ाई लड़ रहा है, कौन किसकी तरफ शामिल है, क्योंकि युद्ध से पहले सारी संधियां हो चुकी थी कि द्रोणाचार्य उधर हैं और भीष्म उधर हैं और हमारी तरफ कौन है, सब पहले से प्री डिसाइडेड था। ऐसा नहीं था कि युद्ध क्षेत्र में पहुंचने के बाद सारी दोनों ओर की सेनाओं को देखने के बाद Arjun को यह पता लगा हो कि अरे भीष्म पितामह तो उधर से लड़ रहे हैं, उनसे तो मुझे लड़ना पड़ेगा, ऐसा कुछ भी नहीं था। तो जब उसको पहले से मालूम था कि कौन किधर से लड़ रहा है, तो यहां आने के बाद मोह उत्पन्न क्यों हुआ? इसे आप इस रूप में भी देख सकते हैं कि जब उन्होंने देखा कि वो सब खड़े हैं युद्ध क्षेत्र में और अब मार डाले जाएंगे, तब शायद मोह उत्पन्न हुआ, Arjun की सेंसिटिविटी बढ़ गई,
जी। जी।
वो भी एक कारण हो सकता है। लेकिन मुझे इन सबसे भी जो गहरा कारण लगता है वो क्राइसिस ऑफ आइडेंटिटी का लगता है। देखिए, Arjun जब युद्ध क्षेत्र में आया था तो बेसिकली Arjun का जो की जो पहचान है, जो आइडेंटिटी है, वो एक योद्धा की आइडेंटिटी है।
हम्म।
युद्ध क्षेत्र में वो योद्धा के रूप में आया था।
जी।
उसने कवच पहन रखा है, हाथ में गांडीव लिए हुए है, युद्ध के रथ पर सवार है, Krishna उनके साथ हैं। तो उसका जो स्वरूप है वो एक योद्धा का स्वरूप है।
आया तो वो योद्धा के स्वरूप के रूप में है, और मजेदार बात है कि अब वो अपने को रिलेटिव के रूप में देख रहा है कि मेरे रिश्तेदार, मैं उनका रिश्तेदार। तो जब आपको ये पता नहीं रहेगा कि मैं कौन हूं,
हम्म।
तब डेफिनेटली आप ये भी फैसला नहीं कर सकते, निर्णय नहीं ले सकते कि मुझे करना क्या चाहिए, क्योंकि जो आप हैं करेंगे तो आप उसी के अनुकूल।
जी।
और ये चूंकि Arjun आया योद्धा के रूप में था, अपने आप को रिलेटिव समझने लगा, तो ये सारी क्राइसिस पैदा हो गई, जिसको मैं क्राइसिस ऑफ आइडेंटिटी कहता हूं। उसकी पहचान खो गई, उसने अपने पहचान को गड्ढम गड्ढ कर दिया।
जी।
और प्रीति जी, मुझे लगता है कि हमारे जीवन के लिए बहुत महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि हम सब जो जीवन जी रहे हैं, देखिए वो एक कोणीय जीवन नहीं है, वो सिंगल एंगल में हम नहीं जी रहे हैं।
हम्म। जी। नहीं है, जी।
जो रोल है हमारी जो लाइफ में, वो रोल हर क्षण बदल रहा है।
बिल्कुल।
मैं अपनी पत्नी के सामने उनके पति के रूप में हूं, बेटे के सामने पिता के रूप में हूं, दोस्त के साथ मित्र के रूप में हूं, मां के सामने बेटे के रूप में हूं, अपने नौकर के सामने मालिक के रूप में हूं। जब मैं अप, अपनी गाड़ी से जाता हूं और ड्राइवर चलाता है तो मैं उसकी मर्जी पर हूं, उसकी कृपा पर हूं, वो मेरा संचालन कर रहा है।
हम्म। जी।
तो आप देखिए कि हर क्षण मेरी जो आइडेंटिटी है, मेरी जो पहचान है, वो बदलती रहती है।
हम्म।
लेकिन हमारी प्रॉब्लम ये है कि क्षण क्षण बदलती हुई इस आइडेंटिटी के अनुकूल हम अपनी चेतना को नहीं बदल पाते।
हम्म।
मान लीजिए कि कोई बहुत बड़ा अफसर है, तो पता लगा वो अपने ऑफिस से जब घर लौट रहा है तब भी अफसर वाली जो चेतना है उसमें है।
जी। हम्म।
तो जो घर के जो बच्चे हैं, जो पत्नी है और दूसरे लोग हैं, उनसे क्राइसिस तो पैदा होगा, क्योंकि वो तो आपको अफसर के रूप में नहीं देखेंगे।
बिल्कुल।
तो होता यह है कि हमारी लाइफ में एक हाईएस्ट पॉइंट होता है, जो टॉप है, जो उसको क्लाइमेक्स कह लीजिए, वो हमारी एक सबसे बड़ी आइडेंटिटी होती है।
जी। जी।
जैसे अफसर की आइडेंटिटी एक अफसर की हो गई, एक कलाकार की आइडेंटिटी मैं बहुत अच्छा कलाकार हूँ, एक इंडस्ट्रियलिस्ट की हो गई मैं बहुत पैसे वाला हूँ।
हम्म।
तो इसके साथ भी वो बहुत सी और चीज़ें भी उसके साथ है, लेकिन जो उसकी हाईएस्ट आइडेंटिटी है वो हर जगह अपने आप को अपनी उस आइडेंटिटी से पहचान बनाता है।
जी। हम्म।
तो वो उसका ईगो है, समझ लीजिए, जो हाईएस्ट आइडेंटिटी है वो उसका ईगो है। और वो जहां भी जाता है उसके साथ वो अपने इस हाईएस्ट पॉइंट का तालमेल बिठाने की कोशिश करता है।
हम्म।
जैसे एक अफसर की बात ले लें, एक बहुत बड़ा अफसर है, वो सब्जी खरीदने बाजार गया। अब वो जो सब्जी बेचने वाला है वो अनपढ़ सा व्यक्ति है, बहुत सामान्य से व्यक्ति है, और वो पहचान भी नहीं रहा है कि बहुत बड़े अफसर हैं। तो हो सकता है कि भाषा के स्तर पर थोड़ा वो कुछ उटपटांग बोल दे, वेट भी करा दे, उनको इंतजार करा दे, लेकिन अफसर है, अगर उसने थोड़ी सी भी गलत भाषा सुनी या उसको बहुत इंतजार करना पड़ गया तो उसको गुस्सा आ जाएगा।
बिल्कुल तिल मिला जाएगा।
जी।
और हो सकता है कि नौबत झगड़े तक की आ जाए। मैंने ऐसे इंसिडेंट्स देखे हैं।
हाँ।
तो अब इसको जरा सा सोच करके देखें तो सामान्य तौर पर तो होगा कि भाई वो पहचानता नहीं है, लेकिन वो पहचानता है या नहीं पहचानता है वो उतनी इंपॉर्टेंट बात नहीं है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो ऑफिसर है, जो अफसर है, ये क्राइसिस ऑफ आइडेंटिटी में फंस गया है, क्योंकि यहाँ उसको, उसकी जो आइडेंटिटी है सिर्फ कस्टमर की है, उसकी आइडेंटिटी यहाँ अफसर की नहीं है, लेकिन वो अपने को आइडेंटिफाई कर रहा है ऑफिसर्स के साथ, तो डेफिनेटली यहाँ उसके साथ संकट आ जाएगा।
जी। हम्म।
अब आप देखिए कि कोई ऐसी बात नहीं थी, लेकिन उस, उसमें स्ट्रेस बढ़ेगा, एक तनाव पैदा होगा, दबाव पैदा होगा। अगर थोड़ी सी चिक-चिक हो गई तो उस मन भी खराब होगा, और ये खराब मन लेकर के अपने घर जाएगा, घर का भी वातावरण खराब होगा, तो सारी चीज़ें बिखर जाएंगी।
हाँ। जी।
तो ये जो क्राइसिस ऑफ आइडेंटिटी की जो प्रॉब्लम है, मुझे लगता है कि Arjun के साथ वहां हो गई थी।
जी।
और वैसे भी अगर उसके आगे की हम गीता को देखें तो डेफिनेटली कर्म फल की बात Krishna ने की है, योग की बात, कर्म योग की, ज्ञान योग की, भक्ति योग की, लेकिन ज़्यादातर जगहों पर मैंने देखा है, स्पॉट किए हैं ऐसी जगह पर जहां वो बार-बार कहते हैं कि क्राइसिस ऑफ आइडेंटिटी से निकलो, क्राइसिस ऑफ आइडेंटिटी से निकलो, और अंत में निकाल भी लेते हैं।
जी। हम्म।
तभी Arjun युद्ध क्षेत्र, युद्ध करने को तैयार होता है, क्योंकि जब उसको लग जाता है कि नहीं मैं योद्धा हूं और योद्धा का धर्म सिर्फ युद्ध करना है।
हम्म। हम्म। जी।
Krishna ने जो बहुत महत्वपूर्ण बात गीता में कही है, उन्होंने कहा है कि स्वधर्म का पालन करने से बड़ा कोई दूसरी बात नहीं होती।
हम्म।
देखिए, स्वधर्म का मतलब हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, यहूदी, इन सब धर्मों से नहीं है।
हम्म।
इसको लोग गलत कहते हैं कि हमारा, हम अपने धर्म का पालन करें, दूसरे के धर्म को इग्नोर करें।
हम्म।
स्वधर्म का पालन है स्वभाव, मतलब अग्नि का धर्म क्या है?
जी।
जलाना।
हम्म।
पानी का धर्म बहना, ये उनका धर्म है।
हम्म।
वो धर्म जो वस्तु में निहित है उसका पालन करो।
जी।
जैसे मेरा एक स्वभाव है, स्वभाव का मतलब ये मेरे अंदर एक भाव है, और जो हमेशा अपने स्वभाव में रहेगा वो हमेशा स्वस्थ रहेगा।
हम्म। जी। हाँ।
देखिए, स्वस्थ भी स्व में स्थित, तो जो अपने में स्थित रहेगा वो हमेशा स्वस्थ रहेगा।
हम्म।
हम हमेशा दूसरे में स्थित रहते हैं, अरे वो उसने इतना कमा लिया, हमें इतना कमाना है, वो इतना बड़ा अफसर बन गया, मैं इतना बड़ा अफसर बनूंगा, तो इसका मतलब है कि हम दूसरे में स्थित हो गए। जब दूसरे में स्थित हो जाएंगे तो इसका मतलब है हम दूसरे के धर्म का पालन कर रहे हैं, हम अपने धर्म से विमुख हो गए। तो जो स्वधर्म की बात Krishna ने कही, अब आप देखिए कि वो धर्म क्या है, वो स्व का धर्म क्या है। योद्धा के रूप में तुम्हारा धर्म क्या है Arjun? कि तुम युद्ध करो। तो जगह जगह सीधे सीधे वो नहीं कहते हैं क्राइसिस ऑफ आइडेंटिटी में तुम फंसे हुए हो Arjun, लेकिन देखने पर पता लग जाता है कि वो यही कह रहे हैं, स्वधर्म, स्वभाव, कर्म करो। तो Krishna ने पूरे के पूरे गीता में अंत तक पहुंचते पहुंचते Arjun को उस क्राइसिस ऑफ आइडेंटिटी से निकाल लिया और इसके बाद Arjun युद्ध करने को तैयार हो गया। तो मैं इसे मोह की समस्या न मान करके ज़्यादातर क्राइसिस ऑफ आइडेंटिटी की समस्या के रूप में लेता हूँ।
जी, आपने जैसे कि अपने चर्चा में ये बताया, गीता एक तरह से वो मैनुअल है जिस जिसको फॉलो करके हम एक अच्छी लाइफ जी सकते हैं, या एक गाइड है लाइफ के लिए। हमारे दर्शक गीता से अपने जीवन के लिए क्या संदेश ले सकते हैं, बताइए।
निश्चित रूप से गीता का बहुत बड़ा संदेश है कि कर्म करना जीवन का सबसे बड़ा धर्म है और हमें अपने स्वभाव के अनुकूल कर्म करते रहना चाहिए। गीता में ये भी बात कही गई है कि जो व्यक्ति अपने इंद्रियों पर जितना नियंत्रण रखेगा उसका उतना ही ज़्यादा अपने मन पर नियंत्रण होगा, और जिसका अपने मन पर नियंत्रण होगा वह उतनी ही अच्छे तरीके से अपने कर्म को कर सकेगा। तो इंद्रियों पर नियंत्रण रखने की बात गीता में बहुत ज़्यादा कही गई है। बल्कि Arjun एक जगह पर Krishna से कहता भी है कि जो हमारी इंद्रियां, जो मन है, जो इंद्रियां हैं वो तो बिल्कुल हवा की तरह चंचल और तुरंग घोड़े की तरह चंचल है, उसको कैसे साधा जा सकता है, मन को कैसे साधा जा सकता है। तो Krishna दो शब्द इस्तेमाल करते हैं, अभ्यास और वैराग्य से। वैराग्य का मतलब ये नहीं कि सब घर बार छोड़ छाड़ करके और हिमालय चले जाएं या कहीं जंगल में चले जाएं। वैराग्य का मतलब होता है विराग, डी अटैचमेंट, डिटैचमेंट। मतलब अटैचमेंट जो है ना वो राग है, और जब आप अटैचमेंट से ऊपर उठ जाते हैं तो वो विराग है, जिसको हम वैराग्य कहते हैं। और दूसरा अभ्यास, अगर हम किसी भी चीज़ को बार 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 करते हैं, दोहराते हैं, तो हमारे स्वभाव का हिस्सा बन जाता है, वो हमारी हैबिट हो जाती है। और सच पूछे हम सब और कुछ भी नहीं, अपनी हैबिट ही है। जो मेरी हैबिट है वह मैं हूँ। तो इस तरह से वो इंद्रियों को वश में करने के लिए, मन को वश में करने के लिए वैराग्य और अभ्यास की वो बात करते हैं कि ये की जानी चाहिए। तो ये कुछ बातें मुझे लगता है कि हमारे दैनिक जीवन के लिए बहुत उपयोगी, बहुत उपयोगी हो सकती हैं। निश्चित रूप से उन्होंने समर्पण की बात कही, भक्ति की बात कही, उन्होंने ज्ञान की भी बात कही। ज्ञान को तो उन्होंने सर्वोत्तम दान माना, नहीं ज्ञान सदृश्यम कहा, ज्ञान के सदृश तो दूसरा कोई दान ही नहीं है। तो स्वाभाविक रूप से ऐसे में कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने, अपना जो ज्ञान है वो दूसरों तक पहुंचाएं, ताकि एक अच्छे समाज की स्थापना हो सके, हम एक बेहतर जीवन जी सकें। तो ये कुछ बातें हैं, मैं समझता हूँ कि हमारे जो गीता प्रेमी हैं, जो थोड़ी सी भी इसमें जिज्ञासा और रुचि रखते हैं, वो इससे बहुत सीख सकते हैं। एक बात और मुझे लगती है कि Arjun एक्शन है, Krishna उनको डायरेक्शन देते हैं कि कैसे तुम्हें करना है।
तो हमें अपने जीवन में इस बात का भी ख्याल रखना चाहिए कि हम सीधे एक्शन में न लग जाएं, बल्कि देखें कि उस एक्शन का डायरेक्शन प्रॉपर है कि नहीं, वो सही तरीके से है कि नहीं। अगर आप खुद निर्णय नहीं कर पाते तो डायरेक्शन दूसरों से ले लीजिए। सही दिशा में किया गया काम ही किसी को भी डेस्टिनेशन तक पहुंचाता है। और जहां एक्शन होगा, जहां डायरेक्शन होगा, निश्चित रूप से जीत वहीं होगी, और जहां जीत होगी वहां जीत के गीत भी होंगे।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमें आशा है कि दर्शकों को ज़रूर बहुत महत्वपूर्ण जानकारी गीता के बारे में मिली होगी और वो उसे फॉलो भी करेंगे। आज हमने गीता के बारे में Dr Vijay Agrawal से रोचक जानकारी हासिल की। अगले अंक में फिर किसी विषय पर चर्चा होगी। तब तक के लिए नमस्कार।